Hey guys, welcome to the session. इस सेशन में हम बात करना है आज के current affairs की, जो सभी स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। और आज हम आचार्य क्रम कृपलानी के बाद में बात करेंगे। हाल ही में प्रधानमंत्री ने जो आचार्य कृपलानी हैं उनको उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की है, इसलिए चर्चा में रहे हैं। आचार्य कृपलानी, जिनको प्रधानमंत्री ने उनकी श्रद्धांजलि अर्पित की है उनकी जयंती पर। आचार्य कृपलानी जो हैं ये 11 नवंबर 1888 को सिंध हैदराबाद में जन्मे थे और इनका जो मूल नाम है या मूल नाम था वो जीवतराम भगवान दास कृपलानी था, लेकिन उन्हें आचार्य कृपलानी के नाम से जाना जाता है। वे एक स्वतंत्रता सेनानी, भारतीय राजनीतिज्ञ और शिक्षाविद रहे हैं या रहे थे। शिक्षाविद के रूप में 1912 से 1927 तक उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में पूरी तरह से शामिल होने के पूर्व विभिन्न स्थानों पर अध्यापन का कार्य किया था। और 1922 के आसपास जब वे महात्मा गांधी द्वारा स्थापित गुजरात विद्यापीठ विद्यापीठ में अध्यापन कर रहे थे, तब उन्हें आचार्य उपनाम दिया गया था। 1912 से 1927 तक अध्यापन कार्य किया और 1922 के आसपास जब वो गांधी जी द्वारा स्थापित गुजरात विद्यापीठ में अध्यापन कार्य कर रहे थे, तब उन्हें आचार्य उपनाम दिया था, यानी कि उनको टीचिंग की वजह से आचार्य उपनाम दिया गया था। ये पर्यावरणविद भी रहे हैं। कृपलानी जी विनोबा भावे के साथ 1970 के दशक में पर्यावरण के संरक्षण और बचाव गतिविधियों में भी शामिल रहे थे। असहयोग आंदोलन जो 2022 तक चला और सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 से और भारत छोड़ो आंदोलन 1942, इसका भी ये हिस्सा रहे हैं। तो इम्पोर्टेंट पार्ट है इसका ये कि असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन तीनों का हिस्सा रहे हैं। स्वतंत्रता के समय ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं। जब भारत आज़ाद हुआ 1947 के टाइम, तो ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। इन्होंने भारत की अंतरिम सरकार जो 1946-47 और भारत की संविधान सभा में योगदान दिया। अंतरिम सरकार और संविधान सभा दोनों में इनका योगदान था। आज़ादी के बाद कांग्रेस छोड़कर ये किसान मजदूर प्रजा पार्टी के संस्थापकों में से एक बन गए। कांग्रेस छोड़ दी आज़ादी के बाद, तो उसके बाद किसान मजदूर प्रजा पार्टी और उनके जो संस्थापक थे उनमें से एक ये भी हो गए थे।
उन्नीस सौ बावन, सत्तावन, तिरसठ, सड़सठ में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी के सदस्य के रूप में लोकसभा के लिए चुने गए। भारत चीन युद्ध जो हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, उसके तुरंत बाद उन्नीस सौ तिरसठ में लोकसभा में पहली बार अविश्वास प्रस्ताव इन्होंने पेश किया था। उन्नीस सौ तिरसठ में कांग्रेसी नेता सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनी, जो देश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी, जबकि उनके पति आचार्य कृपलानी कांग्रेस के विरोधी बने रहे। तो इनकी पत्नी थी सुचेता कृपलानी। सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनी, जो देश की पहली महिला मुख्यमंत्री थी। ये ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इनके पति जो है कृपलानी, वो कांग्रेस के विरोधी बने रहे। वे नेहरू की नीतियों और इंदिरा गांधी के शासन के आलोचक थे। उन्हें आपातकाल के दौरान गिरफ्तार कर लिया गया था उन्नीस सौ पचहत्तर में। जब इंदिरा गांधी के टाइम पर आपातकाल लगा था तब इनको गिरफ्तार कर लिया गया था। इनकी पुस्तकों में इनकी आत्मकथा है माई टाइम्स, और 2004 में मरणोपरांत ये प्रकाशित हुई थी। Kripalani Gandhi his life and thought 1970 सहित कई पुस्तकों के लेखक रहे हैं। तो दोनों अच्छी पुस्तक हैं इनकी। माई टाइम्स 2004 में इनके मरने के, इनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई। Kripalani Gandhi his life and thought 1970 में आई थी ये, सहित कई पुस्तकों के लेखक रहे हैं। नाद प्रभु केम्पेगौड़ा। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की 108 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया और बेंगलुरु हवाई अड्डे के टर्मिनल टू का उद्घाटन किया, जिसका नाम सोलहवीं शताब्दी के प्रमुख व्यक्तित्व के नाम पर रखा गया है, जिन्हें इस शहर की स्थापना करने का श्रेय दिया जाता है। तो बेंगलुरु हवाई अड्डे का जो सेकंड टर्मिनल है उसका उद्घाटन किया है और नाद प्रभु प्रभु केम्पेगौड़ा का जो 108 फुट ऊंची प्रतिमा है उसका अनावरण किया है और इसको नाम दिया है स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। इंपॉर्टेंट है, नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की जो प्रतिमा है उसको नाम दिया है स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। तो अगर क्वेश्चन आएगा स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी कहाँ पर है, तो बेंगलुरु में। यह है स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी, कुछ इस तरह की पिक्चर है, इसको ध्यान रखेंगे। स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी जो है वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के अनुसार यह किसी शहर के संस्थापक की पहली और सबसे ऊंची कांस्य प्रतिमा है। तो किस चीज़ की बनी है? कांसे की। और किसकी है? किसी शहर का संस्थापक की पहली ऐसी स्टैच्यू है, 108 metre feet statue of prosperity. प्रसिद्ध जो मूर्तिकार हैं और पद्म भूषण से सम्मानित राम बन-, बनर्जी सुतार ने प्रतिमा को डिजाइन किया है।
जो सुतार हैं, राम बनर्जी सुतार, इन्होंने ही डिजाइन किया है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो गुजरात में है, और बेंगलुरु का विधान सौध, इसमें महात्मा गांधी के प्रतिभा का प्रतिमा का निर्माण कराया था। तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी भी, स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी भी, विधान सौध भी, ये सब सुतार यानी कि राम बनर्जी सुतार ने डिजाइन किया है इसको। ये पद्म भूषण से, पद्म भूषण से सम्मानित चित्रकार हैं या मूर्तिकार हैं। अनावरण से पहले राज्य भर में बाईस हजार से अधिक स्थानों से मृत्तिका यानी कि पवित्र मिट्टी एकत्रित की गई थी, जिसे प्रतिमा के चार टावरों में से एक के नीचे पवित्र मिट्टी को प्रतीकात्मक रूप से मिलाया गया था। नाद प्रभु कैंपगौड़ा, इनका जन्म 1513 में हुआ था येलाहंका में, इसके आसपास गांव में हुआ था। सोलहवीं शताब्दी में विजयनगर साम्राज्य के तहत ये सामंत थे। विजयनगर साम्राज्य के तहत ये सामंत थे और लिंगायतों के बाद कर्नाटक के दूसरे सबसे प्रभावशाली समुदाय वोक्कालिगा समुदाय के एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं। किस समुदाय के? वोक्कालिगा समुदाय के। इन्होंने कुंडापुरा, जो वर्तमान हेसर हेसरघट्टा है उसके पास गुरुकुल में नौ वर्ष तक अध्ययन किया था, जहां उन्होंने शासन और मार्शल आर्ट की शिक्षा प्राप्त की। तो शासन सीखा वहां पर और मार्शल आर्ट भी इन्होंने वहीं पर सीखा। इन्हें व्यापक रूप से बेंगलुरु कर्नाटक के संस्थापक रूप में स्वीकार किया जाता है। तो ये बेंगलुरु कर्नाटक के संस्थापक हैं। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने अपने मंत्री के साथ शिकार करने के दौरान एक नए शहर के विचार की कल्पना की और बाद में प्रस्तावित शहर के चारों कोनों में मीनारें खड़ी करके उसके क्षेत्र को चिन्हित कर दिया। चारों कोनों में मीनार खड़ी कर दी और इसको बोल दिया कि ये हमारा क्षेत्र है बेंगलुरु का। पेयजल और कृषि की जरूरतों को पूरा करने के लिए शहर में लगभग ग्यारह हजार झीलें विकसित करने का श्रेय भी नहीं जाता है। केम्पेगौड़ा को मोरासु वोक्कालिगा की एक महत्वपूर्ण प्रथा बांदी देबारू के नाम से प्रचलित एक रिवाज के दौरान एक अविवाहित महिला के बाएं हाथ की उंगलियां काटने की प्रथा को खत्म करने का श्रेय भी दिया जाता है। तो एक बांदी देगारू एक रिवाज था वहाँ पर, और रिवाज के दौरान जो है एक अविवाहित यानी कुंवारी लड़की की जो बाएं हाथ की उंगली उसको काटने की प्रथा थी, उसको इन्होंने खत्म किया था केम्पेगौड़ा ने। लगभग छप्पन वर्षों तक शासन करने के बाद पंद्रह सौ उनहत्तर में इनकी मृत्यु हो गई थी, 1569 में। राज्य सरकारों ने कई महत्वपूर्ण स्थलों का नाम उनके नाम पर रखे हैं, जैसे केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, केम्पेगौड़ा बस स्टैंड और नाद प्रभु केम्पेगौड़ा मेट्रो स्टेशन। तो ध्यान रखेंगे इनको, इनके बारे में ये थोड़ी सी जानकारी।
कुलपतियों का चयन नेक्स्ट टॉपिक है। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने एक फैसले में कहा कि जो कुलपति हैं उनके पास विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के रूप में न्यूनतम दस साल का शिक्षण अनुभव होना चाहिए। अगर किसी को कुलपति बनाया जा, जाएगा या कोई कुलपति बनना चाहता है तो वो एज ए प्रोफेसर दस साल का एक्सपीरियंस उसको होना चाहिए विश्वविद्यालय में, और उनके नाम की सिफारिश खोज सह चयन समिति द्वारा की जानी चाहिए, और जो एक चयन समिति होगी उनकी सिफारिश में उनका नाम होना चाहिए। तो न्यायालय ने विश्वविद्यालय अधिनियम 2019 की धारा दस तीन का उल्लेख किया, जिसमें प्रावधान था कि समिति को उनकी पात्रता और योग्यता के आधार पर कुलपति के रूप में नियुक्त के लिए तीन व्यक्तियों की एक सूची तैयार करनी चाहिए। तीन व्यक्ति होंगे और उसको जो समिति है वो उनका नाम रिकमेंड करेगी और उसमें देखा जाएगा कौन कुलपति बनने के लायक है। तो क्या प्रक्रिया रहेगी इसकी? जो यूजीसी है यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, उसके विनियम 2018 के अनुसार एक विश्वविद्यालय का कुलपति जो होगा वो सामान्य रूप से विधिवत गठित खोज सह चयन समिति द्वारा अनुशासित अनुशंसित तीन में से तीन से पाँच नामों के पैनल से विजिटर या चांसलर द्वारा नियुक्त किया जाता है। किसी भी विजिटर के पास ये अधिकार होता है कि पैनल द्वारा सुझाए गए जो नाम हैं उनसे संतुष्ट असंतुष्ट होने की स्थिति में वह नामों के एक नए सेट की मांग कर सकता है। अगर इस समिति ने तीन या पांच नाम दे दिए, दो नाम जो भी नाम देने थे, अगर उससे संतुष्ट नहीं है विजिटर जो है तो वो उसको सेट को बदल सकते हैं नामों के। भारतीय विश्वविद्यालयों के संदर्भ में भारत का राष्ट्रपति सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों का पदेन विजिटर होता है। जो भारत का राष्ट्रपति है भारत के विश्वविद्यालयों के संदर्भ में, तो वो सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों का पदेन विजिटर होता है और राज्यों के राज्यपाल संबंधित राज्य के सभी राज्य विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, इसे ध्यान रखना। जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं उनका जो पदेन विजिटर होगा वो भारत का राष्ट्रपति होगा, और जो स्टेट यूनिवर्सिटी हैं उनमें जो कुलाधिपति होगा वो राज्यपाल होगा। केरल के मामले में आजकल ये न्यूज़ चर्चा में चल रही है, केरल के जो राज्यपाल का वो चल रहा है टकराव। यह प्रणाली सभी विश्वविद्यालयों में अनिवार्य रूप से एक समान नहीं है। जहाँ तक अलग अलग राज्यों द्वारा अपनाई जाने वाली प्रक्रियाओं का संबंध है, इनमें भिन्नताएं होती हैं। यदि राज्य विश्वविद्यालय अधिनियम और यूजीसी विनिमय दो विनियम 2018 में मतभेद होता है तो उसमें राज्य का कानून प्रतिकूल है तो यूजीसी विनियम 2018 मान्य होगा। यानी कि राज्य के कानून और यूजीसी के कानून अगर टकरा जाए तो यूजीसी का कानून माना जाएगा। अनुच्छेद दो सौ चौवन एक के अनुसार यदि किसी राज्य के कानून का कोई प्रावधान संसद द्वारा बनाए गए कानून के प्रावधान के विरुद्ध है, जिसे संसद अधिनियमित करने के लिए सक्षम है या समवर्ती सूची में से किसी के मामले में सम, किसी भी मामले के संबंध में किसी मौजूदा कानून के साथ है, तो संसदीय कानून राज्य के कानून पर हावी होगा। ऐसा कोई कानून हो अनुच्छेद दो सौ चौवन एक के अनुसार कि एक कानून को राज्य भी बना रहा है और उसको केंद्र भी बना रहा है, तो केंद्र का कानून मान्य होगा, यानी कि संसद का कानून उसके ऊपर हावी हो जाएगा। कुलपति की भूमिका क्या होती है?
विश्वविद्यालय से संबंधित विश्वविद्यालय के संविधान के अनुसार कुलपति यानी कि वाइस चांसलर जो होते हैं उसको विश्वविद्यालय का प्रधान शैक्षणिक और कार्यकारी अधिकारी माना जाता है। विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय का प्रधान शैक्षणिक और कार्यकारी अधिकारी कौन होगा? कुलपति यानी कि वीसी या वाइस चांसलर। विश्वविद्यालय के जो प्रमुख के रूप में उसने विश्वविद्यालय के कार्यकारी और अकादमिक प्रभाग के बीच मध्यस्थ के रूप में कार्य करने की उम्मीद की जाती है। जो विश्वविद्यालय कार्यकारी है और अकादमिक प्रभाग है उसके बीच में मीडिएटर का काम करता है, मध्यस्थ का काम करता है। इस अपेक्षित भूमिका को सुविधाजनक बनाने के लिए विश्वविद्यालयों को हमेशा अकादमिक उत्कृष्टता और प्रशासनिक अनुभव के अलावा मूल्यों, व्यक्ति विशेषज्ञों और अखंडता वाले व्यक्तियों की तलाश की जाती है। जो इसके विश्वविद्यालयों के लिए होते हैं उसको अकादमिक में उत्कृष्टता हासिल हो, प्रशासनिक अनुभव हो और उसको मूल्यवान हो, व्यक्तिगत विशेषता हो, व्यक्तित्व में विशेषता हो, उसकी अखंडता वाला व्यक्ति हो, सारे क्वालिटी उसमें देखी जाती हैं। राधाकृष्णन आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस, कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ, ज्ञानम समिति उन्नीस सौ नब्बे और रामलाल पारिख समिति उन्नीस सौ तिरानवे की जो रिपोर्ट थी उनमें समय समय पर होने वाले बहुप्रशिक्षित परिवर्तनों को ध्यान में रखते हुए विश्वविद्यालयों की गुणवत्ता एवं प्रशासनिक प्रासंगिकता को बनाए रखने में कुलपति की भूमिका के महत्व पर प्रकाश डाला गया है। वह न्याय न्यायालय कार्य कार्यकारी परिषद, अकादमिक परिषद, वित्त समिति और चयन समितियों का पदेन अध्यक्ष होता है। न्यायालय, कार्यकारी परिषद, अकादमिक परिषद, वित्त समिति और चयन समितियों का पदेन अध्यक्ष होगा और कुलाधिपति की अनुपस्थिति में डिग्री प्रदान करने के लिए विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह की अध्यक्षता करेगा। अगर कुलाधिपति नहीं होगा तो उसकी अध्यक्षता ये करता है। यह देखना कुल कुलपति का कार्य होगा कि अधिनियम, विधियों, अध्यादेशों और विनियमों के विनियमों के प्रावधानों का पूरी तरह पालन किया जाए तथा उसे इस कर्तव्य के निर्वहन के लिए आवश्यक शक्ति प्रदान की जानी चाहिए। राष्ट्रीय पक्षी दिवस प्रतिवर्ष बारह नवंबर को मनाया जाता है। बारह नवंबर राष्ट्रीय पक्षी दिवस। बारह नवंबर डॉक्टर सलीम अली का जन्म दिवस है और वे विश्व विख्यात पक्षी विशेषज्ञ और प्रकृतिवाद प्रकृतिवादी थे। वे भारत के ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्हें जिन्होंने भारत भर में व्यवस्थित रूप से पक्षी सर्वेक्षण का आयोजन किया था और पक्षियों पर लिखी उनकी किताबों ने भारत में पक्षी विज्ञान के विकास में मदद की थी। तो 12 नवंबर सलीम अली का, डॉक्टर सलीम अली का जन्म दिवस है और 12 नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय पक्षी दिवस। ये पक्षी विशेषज्ञ थे और ये भारत में इन्हें पक्षी मानव के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है, 12 नवंबर राष्ट्रीय पक्षी दिवस, भारत के पक्षी मानव कौन? डॉक्टर सलीम अली।
पक्षी विशेषज्ञ सलीम अली के जन्म दिवस को भारत सरकार ने राष्ट्रीय पक्षी दिवस घोषित किया है। सलीम अली ने पक्षियों से संबंधित अनेक पुस्तकें भी लिखी हैं। बर्ड्स ऑफ इंडिया इनमें सबसे लोकप्रिय रही है। डाक विभाग ने इनकी स्मृति में डाक टिकट जारी किया। उन्नीस सौ अट्ठावन में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया और उन्नीस सौ छिहत्तर में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, भारत का पक्षी मानव कौन है। एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत की मुख्य की मुक्केबाजों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए चार स्वर्ण पदक जीत लिए हैं। परवीन, लवलीना बोरगोहाई, स्वीटी बोरा और अल्फिया पठान, इन्होंने शानदार प्रदर्शन किया और पदक स्वर्ण पदक जीते। जॉर्डन में ग्यारह नवंबर दो हज़ार बाईस को फाइनल में परवीन ने जापान की कितोमाई को, जबकि लवलीना ने उज्बेकिस्तान की रूजमेटोवा सोखीबा को हराया। स्वीटी ने कजाकिस्तान की गुलसाया यर यरहिचेहान को पराजित किया। आल्फिया पठान को इस्लाम शैली के डिस्क्वालीफाइड होने से स्वर्ण पदक मिला। इससे पहले मीनाक्षी ने रजत पदक हासिल किया था। इस प्रकार भारतीय महिला मुक्केबाजों ने प्रतियोगिता में शानदार शानदार प्रदर्शन करते हुए चार स्वर्ण पदक जीत लिए हैं। नाम याद रखना इनका, परवीन, लवलीना बोरगोहाई, स्वीटी बोरा और आल्फिया पठान। एक रजत और दो कांस्य सहित कुल सात पदक जीते हैं भारत ने। एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप एशिया में मुक्केबाजी के शौकीनों के लिए सबसे बड़ी प्रतियोगिता है। पहला टूर्नामेंट कब खेला गया था इसका? उन्नीस सौ तिरसठ में बैंकॉक थाईलैंड में। तो इसको ध्यान रखना, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप इसका पहला टूर्नामेंट हुआ था बैंकॉक थाईलैंड में और ये हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ में। तो आज के लिए इतने रखेंगे। इसमें कोशिश करेंगे डेली आपको current affairs मिलता रहे सभी स्टेट पीसीएस के एग्जाम्स के लिए। जितने भी स्टेट पीसीएस एग्जाम हैं उनसे रिलेटेड कंटेंट इसमें मिलेगा आपको। तो ये पीसीएस के लिए डेली दो तीन टॉपिक या दो तीन पॉइंट आपको मिल जाया करेंगे क्विक रिवीजन के लिए current affairs का। उसके बाद इसमें आपको जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो भी आपको मिलेंगे। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।